Question number 3 part number 3 solve करते हैं। क्वेश्चन है x plus y whole square minus fourteen time of z into x plus y plus forty nine z square. हमने इसको इस तरह लिखा कि इस टर्म को एज लिख दिया और ये फोर्टी नाइन जेड स्क्वायर था, इसको पहले लिखा, इसको लिख दिया सेवन जेड होल स्क्वायर, और ये जो चीज़ गिवन थी ये बड़ी आसानी के साथ लिखी जा सकती है minus two time of x plus y into seven है जेड। हमने फार्मूला बन गया हमारे पास a square plus b square minus है टू ए बी। तो हम ये फार्मूला अगर अप्लाई करें इसके अंदर तो हम इसको लिख सकते हैं x plus y minus seven z whole square, और इसको दो फैक्टर में लिखा जा सकता है। तो इस तरह से हमारा ये सवाल कंप्लीट हो जाता है। हमें क्वेश्चन गिवन था, हमने आइडेंटिफाई किया कि ये कौन सी फॉर्म बन रही है, कौन सा फार्मूला बन रहा है, फिर हमने उसको उसके मुताबिक लिखा और फैक्टर की फॉर्म में लिख दिया। Thank you.